तो जय हिंद बच्चों, आज जो हम लोग स्टार्ट करेंगे टॉपिक अपने एग्जाम्स के लिए एज I promised, तो हम लोग आज से टॉपिक स्टार्ट करेंगे MODERN INDIA। तो MODERN INDIA का जो टॉपिक है आपको पता है आपके एग्जाम के लिए APFC के बहुत इंपॉर्टेंट है और MODERN INDIA स्पेसिफिकली मेंशनड है। तो आप अगर बात समझेंगे MODERN INDIA की, MODERN INDIA में भी वो फ्रीडम स्ट्रगल की बात कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग जो फ्रीडम स्ट्रगल में पढ़ेंगे वो बेसिकली 1857 के बाद की बात पढ़ेंगे। बाकी जो आपका 1707 से लेकर और 1857 का है उसको इतना पढ़ लेंगे कि हमारा एग्जाम, हमारा मतलब जो क्वेश्चन है हमारे मोस्टली वो हो जाए, बस इतने पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग उसे पढ़ेंगे, ठीक है। तो हमारा जो मेन फोकस होगा वो कहाँ पे होगा, 1857 के बाद से होगा, ठीक है। तो अब आपके पास ध्यान से देखिएगा तो आपके MODERN INDIA को अगर आप डिवाइड करेंगे तो आप तीन फेज में बेसिकली डिवाइड कर सकते हो MODERN INDIA को। पहला जो आपके पास हो सकता है आप लोग कहोगे तो वो होगा आपके पास 1707 से 1764, ठीक है। पहला कौन सा वाला है, 1707 से 1764, और ये हसल पीरियड है। इसमें क्या है, आपके पास वेरियस पावर्स हैं और वो आपस में फाइट कर रही हैं। उसके बाद जो है एक पावर उसमें आगे निकल के आएगी, वो होगी इंग्लिश, ठीक है जी। अब इसके बाद आपके पास दूसरा जो होता है वो आपके पास होता है 1764 से आपके पास 1857 तक। तो आपको पता है 1707 कौन सा पीरियड है, जब औरंगजेब की डेथ हुई थी। 1757 में आपके पास क्या हुई थी, आपका प्लासी हुई थी, और फिर उसके बाद क्या आपका 64 में क्या हुआ था, बक्सर हुआ था। इसी तरीके से आपके पास 1765 में आपके पास एक ट्रीटी हुई थी इलाहाबाद की, वहां से लेकर 1857 तक आप बोल सकते हैं कि कंपनी जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसने रूल किया ना। 1857 के बाद और 1947 तक, इवन बोल सकते हो कि 1858 से, क्योंकि आपके पास जब विद्रोह हुआ था, पहला म्यूटिनी हुई थी, तो उसके बाद वहां से लेकर और उस म्यूटिनी के बाद क्या हुआ था, आपके जो क्वीन विक्टोरिया थी उसने प्रोक्लेमेशन दिया था। क्वीन विक्टोरिया ने क्या दिया था, एक प्रोक्लेमेशन दिया था और ये कहा था कि अब आगे हम कोई टेरिटरी नहीं रूल मतलब जीतेंगे, और इसके अलावा जो आपके पास जो ईस्ट इंडिया कंपनी से जो रूल है वो स्थानांतरित किया जाएगा, ट्रांसफर किया जाएगा कहाँ पे, आपका क्राउन पर। वहां से लेकर 1947 तक आपके पास क्या है, ब्रिटिश रूल है। तो ये हम पढ़ेंगे मोटा मोटा। तो हमें अब देखिए ध्यान से सुनिएगा, हमारे एग्जाम के लिए जो मैंने पॉइंट बनाया है प्रीवियस ईयर्स को देखते हुए, तो कौन-कौन से टॉपिक्स इसमें ये कवर कर रहा है, ये पूछ रहा है। तो देखिए सबसे पहली बात ये पूछ रहा है आपका फ्रीडम स्ट्रगल के रिलेटेड, ठीक है। जैसे आपके पास मूवमेंट्स कौन से, आपका स्वदेशी, non cooperation, home rule league, quit India, इस टाइप के मूवमेंट्स हो गए, है ना। इसके अलावा आपके पास कांग्रेस की स्थापना से संबंधित चीज़ें हैं, ये वेरियस आपके पास ऑर्गेनाइजेशन जो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हैं उनसे रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछ रहा है। इसके अलावा आपके पास विमेन कौन कौन सी जिन्होंने पार्टिसिपेट किया या ऑर्गेनाइजेशंस जो विमेन ने बनाई हैं उसके बारे में आपके क्वेश्चंस पूछ रहा है, ठीक है, विमेन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड। इसके अलावा आपके पास जो गवर्नर जनरल्स एंड वाइसरॉयज हैं जो आपके ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भेजे, उनका रूल्स और उनके रूल्स के दौरान कौन-कौन से काम हुए उसके बारे में पूछ रहा है। इसके अलावा आपके पास क्या पीजेंट के आपके मुद्दे और उनके रिवॉल्ट्स।
इसके बारे में पूछ रहा है। और क्या पूछ रहा है आपका कम्युनिस्ट के और सोशलिस्ट जो आपके थे उनके आपके जो है या आपके पास जो लेबर कम्युनिटी है उनका पॉलिटिकल आपका जो है कह सकते हैं कंसोलिडेशन, वो किस तरीके से एक साथ आगे निकल के आए और किस तरीके से आपके पास लेबर ग्रुप्स ने अपना ऑर्गेनाइजेशन बनाया आपके आज़ादी से पहले, उसके बारे में। इसके अलावा British economic policy from time to time जो उन्होंने दी है। इसके अलावा press and liberation of press के ऊपर, ठीक है, तो आपके पास जो प्रेस है उससे रिलेटेड आपके पास चीज़ें, उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछ रहा है। इसके अलावा लॉज एंड रेगुलेशंस जो आपके पास आए हैं और ऐसे लॉज जैसे आपके पास जो डायरेक्ट रूल, डायरेक्ट अफेक्ट कर रहे हैं आपके पास किसको, पीजेंट्स को, फैक्ट्री वर्कर्स को, तो इस तरह के जैसे आपके पास फैक्ट्री एक्ट्स हैं, है ना, फैक्ट्री एक्ट है, या आपके पास क्या आपका ट्रेड डिस्प्यूट एक्ट है, तो इस तरह के जो एक्ट हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। और इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपका बुक्स एंड ऑथर्स, जो प्री इंडिपेंडेंस इंडिया में बुक्स लिखी गई है उनके जो वेरियस ऑथर्स हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। तो अब आज जो हम टॉपिक स्टार्ट करेंगे ये पूरा मैं कवर करवाऊंगा और आपको क्या करना है, Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लेना है फॉर श्योर। आप Telegram ग्रुप को डेफिनेटली ज्वाइन कर लें ताकि आपको जो है टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आए और क्वेश्चंस आप लोगों को जो मैं दे पाऊँ और पीडीएफ में आपको दे पाऊँ। तो आज हम स्टार्ट करेंगे बिल्कुल आपके पास 1857 से। तो देखिए आपके पास 1857 से क्या कंडीशन हुई, जो अंग्रेज थे 1857 से पहले अंग्रेजों ने क्या करा, आपके बहुत सारे पावर्स जो हैं इंडिया में रूल कर रही थी, अलग-अलग कोनों पे, अलग-अलग मोर्चों पे, कभी वो राइज करती थी कभी वो फॉल होती थी। तो अंग्रेजों ने उन सब पावर्स को क्या करा, डोमिनेट कर दिया और उन सबको हराने के बाद अपने आप जो है पावर में आ गए। कौन-कौन है, जैसे आपके पास मुगल्स, ठीक है, मराठास, इसके अलावा बंगाल है ना, इसके अलावा निज़ाम, इसके अलावा मैसूर, इसके अलावा सिख और गुरखास। इन पावर को डोमिनेट कर लिया 1857 से पहले और उसके बाद किस में आ गए वो, आपके पास किस में आ गए, पावर में आ गए। अब 1857 के बाद क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा। 1857 से पहले क्या हुआ, आपको ध्यान से सुनिएगा, ये REVOLT की क्या कंडीशन बनी है ध्यान से सुनिएगा। इसमें क्या हुआ, आपके पास जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, मैंने बताया 1773 के बाद क्या हुआ, इन्होंने बहुत तेजी से ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या करा, टेरिटरी गेन करना शुरू कर दिया। तो 1773 का एक चार्ट आपका रेगुलेटिंग एक्ट आया था, उसके बाद कंपनी जो है वो टेरिटरी एक्वायर करने वाली कंपनी बन गई थी, ठीक है। तो वो आपके एक प्योरली कमर्शियल बॉडी से आपके पास क्या एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी में भी चेंज हो गई थी। तो उसके बाद उन्होंने बहुत सारे आपके एरियाज जीतने शुरू कर दिए, ठीक है। और उन्होंने they defeated almost big power, जिनके नाम मैंने आपने अभी लिए थे, जैसे कि आपके मराठा, मुगल्स, फिर उसके बाद बंगाल है ना, बंगाल को तो पहले ही हरा दिया था। इसके अलावा फ्रेंच एंड पोर्चुगीज, इनको ये पहले ही आपके नीचे कर चुके थे। तो इतना करने के बाद ये क्या हो चुके थे कि पावरफुल एंटिटी के रूप में भारत में स्थापित हो चुके थे और कंपनी रूल स्थापित हो गया था, ठीक है जी। अब जब कंपनी रूल स्थापित हो गया था, कंपनी जो है आपके पास धीरे धीरे क्या कर रही थी, आपके पास जो देशी राजा हैं उनको अपने इम्पैक्ट में ला रही थी। तो वो क्या करते थे, समय समय पे ट्रीटीज लाते थे। जैसे आपके पास एक लाया उन्होंने सब्सिडरी अलायंस, लॉर्ड वेलेस्ली लेके आया था, ठीक है, लॉर्ड वेलेस्ली ये गवर्नर जनरल था ऑफ बंगाल, ठीक है। तो लॉर्ड वेलेस्ली जो था ये 1798 से और 1805 के बीच में इसने रूल किया। तो ये एक ट्रीटी लेके आया था, सब्सिडरी अलायंस। उसने कहा कोई भी देशी राजा अगर चाहे तो ब्रिटिश फोर्सेस को यूज कर सकता है, बट उसके बदले इन ल्यू ऑफ that उसको क्या करना पड़ेगा, जमीन देनी पड़ेगी या पैसा देना पड़ेगा। देसी राजाओं ने साइन किया। सबसे पहला हैदराबाद का निजाम था उस ट्रीटी को साइन करने वाला, ठीक है। तो वो क्या करते थे, आपके पास उसके चक्कर में उन पे प्रेशर डालते थे एक तरीके से। पहली बात तो उनका रेजिडेंट वहां पे अपॉइंट हो जाता था कैपिटल में, और वो नजर रखते थे, और अपना उनका जो हैंड हो जाता था वो अपर हैंड हो जाता था, किनका, ब्रिटिशर्स का, ठीक है। इसी तरीके से उन्होंने क्या करना शुरू किया, एक लॉर्ड डलहौजी जो है एक लाया था, उसका नाम था डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। तो उसने कहा विलय की नीति, अगर किसी का बायोलॉजिकल सन नहीं होता, नेचुरल एयर नहीं होता, ठीक है, उसका जो है आपके पास उत्तराधिकारी नहीं होता, तो उसका जो राज्य है अगर उसने कभी भी ब्रिटिशर्स की हेल्प ली होगी तो उसका राज्य विलय हो जाएगा। किसमें विलय हो जाएगा, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में। तो ये लॉर्ड डलहौजी लाया था, जिसने लॉर्ड डलहौजी ने शासनकाल, ये लॉर्ड डलहौजी है, तो लॉर्ड डलहौजी लेके आया था इसका 1848 से लेकर 1856, ये लॉर्ड डलहौजी आपका गवर्नर जनरल है। तो ये एक नियम लेके आया था, ठीक है, उसे कहा है डॉक्ट्राइन लैप्स। इसी तरीके से क्या करते थे, कुछ राज्यों में मिसरूल का बहाना लगा करके ढंग से शासन नहीं हो रहा है, जैसे कि अवध, उस पर उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, कब्जा कर लिया। तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं थी, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वाजिद अली शाह यहाँ का नवाब था अवध का, और इसके काफ़ी संतानें भी थी, कोई इस चीज़ की प्रॉब्लम नहीं थी कि नेचुरल हेयर की कोई प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे क्या लगाया आरोप डलहौजी ने कि तुम लोग जो है शासन ढंग से नहीं कर रहे हो, तो मिसरूल के चलते हुए जो है इसके शासन को छीन लिया, इसके जो अवध को है उसको विलय कर लिया। तो इसकी वजह से क्या होने लगा, आपके देशों, देश में क्या होने लगा, अब असंतोष बढ़ने लगा इनके दिमागों में, ठीक है। अभी इसे हम थोड़ा ढंग से पढ़ेंगे। अब ये इस तरीके से रूल कर रहे हैं कौन, ब्रिटिशर्स, अब ईस्ट इंडिया कंपनी कह सकते हो। अब ये ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या करा, सेना रिक्रूट करी। अब ऑब्वियसली बात है, भारत में जब वो सेना रिक्रूट कर रहे हैं तो उनके जो मेंबर्स होंगे, है ना, वो क्या होंगे, इंडियंस होंगे। अब उन्होंने इंडियन सोल्जर्स क्या कर रखे हैं, नियुक्त कर रखे हैं, अपॉइंट कर रखे हैं अपने यहाँ, क्लियर। अब उन सोल्जर्स के साथ क्या कर रहे हैं, उनके, उन्होंने म्यूटिनी स्टार्ट करी, उन्होंने आंदोलन शुरू किया, वो आंदोलन उन्होंने बाकी लोगों तक पहुंचाया। किसने, फौज ने, सेना ने। अब कैसे, वो ध्यान से सुनिएगा। आपके पास 1857 का जो REVOLT हुआ, जो क्रांति हुई, जो आप सुन सकते हो, उसके पीछे बहुत सारे कारण दिए जाते हैं। तो पहला आपके पास जो कारण है वो बोलते हैं हम लोग मिलिट्री रूल, क्योंकि ये सेना ने स्टार्ट किया था। क्या हुआ था, 34 एनआई का एक बंदा था, 34 एनआई, ठीक है, नेटिव इन्फेंट्री बंगाल, इसका एक बंदा था, उसका नाम था मंगल पांडे। मंगल पांडे, इसने अपने जो है एडजुटेंट पे फायर किया 29 मार्च 1857 में।
इसने अपने एडजुटेंट पे फायर कर दिया था, ठीक है। अभी बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जब उसने फायर किया तो ये पता चल गया कि भाई अब इंडियंस जो है, सैनिक जो है विद्रोह कर सकते हैं। ऐसा पहले भी कर चुके थे। 1806 में उन्होंने वेलूर नाम की जगह थी, तो वहाँ पे कंपलसरी आपके ट्राइबल मार्क्स हटाने के लिए आपके ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने फौजियों को बोला था, तो वेलूर जो तमिलनाडु में वहाँ पे फौजियों ने म्यूटिनी कर दी थी। ऐसा पहले भी हुआ था। तो 34 एनआई का जो मंगल पांडे था उसने 29 मार्च अठारह सत्तावन को अपने एडजुटेंट पे फायर किया। क्यों किया? क्योंकि उसे ये बताया गया था कि जो नई वाली राइफल आई है रॉयल एनफील्ड, ठीक है, जो रॉयल एनफील्ड नई राइफल आई है उसने में जो है आपके पास गाय और सुअर की चर्बी मिलाई जाती है कार्ट्रिज में, और उसे दांत से छीलना पड़ता था, जो धर्म भ्रष्ट माना जाता था। आपका गाय को मुंह से लगाना मतलब आप जो है हिंदू धर्म को भ्रष्ट करने वाला है, वो बहुत पवित्र मानते हैं गाय को, और मुस्लिम जो है आपके सुअर की चर्बी को अपवित्र मानते हैं। तो इस वजह से इसे क्या माना जाता था, एक टबू माना जाता था। और ऐसा बोला गया कि जो रॉयल एनफील्ड राइफल नहीं आ रही है उसके कार्ट्रिज में जो है आपका क्या, आपका, अ, गाय और उसका मिलाया गया, चर्बी मिलाई गाय और सुअर की। इसके अलावा यही बताया जाता था कि जो अंग्रेज है जानबूझ के न्यूट्रिशन के चक्कर में आपका पाउडर डालते हैं, किसका, बोन पाउडर डालते हैं आटे में। तो ये बात भी आपकी फैलती थी, ठीक है। तो आपके पास क्या हुआ, मंगल पांडे ने फायर किया, उसके बाद क्या हुआ, नौ, दस तारीख को, 10 मई अट्ठारह सौ सत्तावन को मेरठ में सेम इंसिडेंट हुआ, मेरठ छावनी में। और ये लेक मेरठ छावनी में क्या करा इन्होंने, अपने ऑफिसर्स पे फायर किया और ये दिल्ली की तरफ कूच कर पड़ पड़े, ये दिल्ली की तरफ मूवमेंट करने लग गए। कौन? आपके सोल्जर्स। सोल्जर्स ने क्या करा, दिल्ली की तरफ मूवमेंट करना शुरू कर दिया। अब ध्यान से देखिएगा, तो हमारे पास क्या हो गया, वहां से आंदोलन शुरू हो गया, विद्रोह शुरू हो गया। अब विद्रोह के कारण क्या बताया गया, पहला आपके पास क्या बताया गया, मिलिट्री रीजन, सैन्य कारण बताया गया। क्या बताया गया कि भाई पहला तो यही रॉयल एनफील्ड राइफल वाला केस। दूसरा क्या होता था कि जो आपके इंडियन सोल्जर्स होते थे उनके साथ ट्रीटमेंट इंफीरियर होता था। क्या करा जाता था, जो आपका इंडियन नेटिव सोल्जर है, जो इन्फेंट्री में है, मतलब जो पैदल सेना होती है, जो पैदल सेना लड़ती है, मस्केटियर होते हैं, आपका बंदूक लेके चलते हैं या तलवार लेके उस जमाने में चलते थे, तो जो इन्फेंट्री होती थी इंडियन सोल्जर को तनख्वाह कम मिलती थी और ब्रिटिश सोल्जर को तनख्वाह ज़्यादा मिलती थी। इसी तरीके से कैवेलरी वाला जो होता था, यानी घुड़सवार, आज के डेट में हालांकि टैंक होते हैं, तो उस जमाने में जो आपके पास घुड़सवार होता था, इंडियन घुड़सवार को तनख्वाह कम मिलती थी और ब्रिटिश घुड़सवार को ज़्यादा मिलती थी। इसके अलावा उनको कमीशन होने के भी चांसेस थे, मतलब वो अधिकारी बन सकते थे, पर भारतीयों को ये अनुमति नहीं थी। इसके अलावा अधि-, ये अधिकारी तो बनने ही नहीं है, इसके अलावा कमीशनिंग का तो इन्हें अलाउ ही नहीं है, ठीक है, कमीशनिंग का तो मतलब ही नहीं है। पर इसके अलावा उनको जो है प्रमोशंस के एवेन्यूज भी कम थे, ठीक है, प्रमोशंस के बाकी एवेन्यूज भी कम थे। इसके अलावा सैलरी जो होती थी इंडियंस को कम मिलती थी, प्रमोशन तो ऑब्वियसली बताया मैंने। And they had to serve across the borders. उनको क्या करा जाता था, दूर पोस्टिंग्स में भेज दिया जाता था। जैसे बर्मीज वॉर में 1826 में उन्हें समुद्र क्रॉस करा दिया गया और कई हिंदू कास्ट में इसे बैन माना जाता था, इसे टबू माना जाता था कि आप जो है समुद्र क्रॉस करोगे। इवन आपको जो आपके 1856 का लॉर्ड कैनिंग जब आया तो उसने जनरल एनलिस्टमेंट एक्ट निकाला था, जिसके अंतर्गत जो सैनिक होते थे, जो नए रिक्रूट्स होते थे, उन्हें बॉन्ड पे साइन करना पड़ता था कि आपको जहां भेजा जाएगा आपको वहां सर्व करना पड़ेगा। और सेना का मतलब ये कह सकते हैं भारतीयों का, कई भारतीय कास्ट का समुद्र क्रॉस करना जो है वो टबू माना जाता था। और ज़्यादातर जो इसमें फैमिलीज के जो लोग आते थे वो आपके पास यूपी और बिहार और बंगाल के आते थे, ठीक है, जो सर्व करने आ रहे हैं ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में। इसके अलावा क्या होता था, मिलिट्री डिसिप्लिन ऑब्वियस ही बात है, and equal treatment with every caste. Hindu Muslim में आपके इक्वल कास्ट को ऐसे मतलब हर कास्ट का सेम ट्रीटमेंट किया जाता था। और आपको पता है गांव में क्या होता होगा, जो अपर कास्ट वाले होते होंगे डोमिनेट करते होंगे, जब सेना में आते होंगे तो उनके साथ सेम ट्रीटमेंट होता था। वो चीज़ उन्हें क्या लगती थी, वो बुरी लगती थी कि भाई हमारे साथ भी वैसा ही ट्रीटमेंट और जो लोअर कास्ट है उसके साथ भी सेम ट्रीटमेंट, ये बात उनको चुभती थी। इसके अलावा क्या करते थे आपके पास, उनको जो है जब वो सेना से वापस अपने गाँव जाते थे तो उनको आउटकास्ट समझा जाता था कि भाई ये आ गया फौज से आउटकास्टेड है, इसे सारे वो काम किए होंगे जो इसके धर्म में प्रोहिबिटेड है। जैसे मंगल पांडे है, वो अवध का ब्राह्मण है, है ना, तो वो क्या होगा, उसे उसके गांव में लोअर, अ, ट्रीटमेंट मिला तो, तो उसके दिमाग में वो चीज़ चलेगी। और वो निकल के कहाँ से आ रहे हैं, गाँव से निकल के आ रहे हैं। एंड ऑफ द डे जो सोल्जर है, the man behind the gun, जो बंदूक के पीछे खड़ा हुआ आदमी है, वो क्या है, वो आपका एक इंसान ही तो है, उसके अंदर फीलिंग्स है, उसके अंदर सेंटिमेंट्स हैं, उसके लिए समाज के प्रति जो आपके पास निष्ठा है, वो सब कुछ चीज़ें उसके अंदर हैं। तो इसके अलावा देखिए आपका दूसरा रीजन है आपके पास पॉलिटिकल रीजंस। मैंने बताया सब्सिडी रिलायंस सिस्टम था, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था, ये अटैक करते थे क्षेत्रों पे, आपके ट्रीटी साइन करते थे, फिर धोखा देते थे। कौन? अंग्रेज। उस ट्रीटी को मैनिपुलेट करते थे। इसके अलावा नई चीज़ें बताते थे कि आप शासन अच्छे से नहीं कर रहे, मिसरूल है अवध में, उसे छीन लिया। इसी तरीके से आपका मिसरूल के उस पर मैसूर को छीन लिया गया था, ठीक है, वोडियार डायनेस्टी से। तो ये आप क्या करते थे, ये इन्होंने क्या करा, आपकी जो उसकी स्वतंत्रता थी, जो उसकी सॉवरेनिटी थी, जो रूलर्स की, और जो political status of rulers and ruling class था, उसे क्या कर दिया, कम कर दिया। जो व्यक्ति समाज में पहले प्रतिष्ठा में थे, जो आपका शासन कर रहे थे, और जो पॉपुलर लीडर्स थे, जनमानस के जो नेता थे, उनको क्या कर दिया, कुचल दिया।
अब मान लीजिए बहादुर शाह जफर उस ज़माने में मुसलमानों के बड़े नेता माने जाते होंगे, जो दिल्ली के बादशाह भी थे। अब अचानक से उनका स्टेटस क्या कर दिया, डिग्रेड कर दिया, तो क्या होगा, ऑब्वियस ही बात है मुसलमानों का सेंटिमेंट हर्ट होंगे। अवध के नवाब वाजिद अली शाह, तो अवध के लोगों का सेंटिमेंट उनसे जुड़ा हुआ है। अब अवध का आदमी फौज में नौकरी कर रहा है तो उसका वहाँ मन खराब है कि अंग्रेज जो है हमारे जो पॉपुलर लीडर्स हैं उन पे कंट्रोल कर रहे हैं। इस तरीके से मराठों का किस पे, आपका नाना साहब पे होगा, क्योंकि वो पेशवा के बेटे हैं, दत्तक पुत्र हैं, तो पेशवा के दत्तक पुत्र थे, उनको पेंशन देने के लिए मना कर दिया। तो जो पॉपुलर लीडर्स हैं उनके साथ जिस तरह का ट्रीटमेंट हो रहा है उस तरीके से आपके पास उनको लगने लगा कि भाई ये जो है अंग्रेज जो है ईस्ट इंडिया कंपनी है वो अच्छी नहीं है, ठीक है। और इन लोग जो लीडर्स हैं इनके दिमाग में भी यही चीज़ चल रही है। तो ये बहादुर शाह जफर है, ठीक है। अब इनको क्या करा, इन्होंने लीडर बना दिया था कि इन्होंने आपके जो आपके म्यूटिनियर्स थे, जो आपके विद्रोही थे, इन्होंने दिल्ली पहुंच के इन्हें अपना लीडर बना दिया था, इनको अपना कमांडर घोषित कर दिया था। इसी तरीके से देखो इनके साथ क्या कहा था, जो आपके पास जब लॉर्ड डलहौजी 1856 में गया तो ये दिमाग में क्लियर करके गया था, इनको बोल के गया था अपने अगले वाले को कि जब आपका बहादुर शाह जफर की जब डेथ हो जाएगी तो इसके बाद क्या करना, बहादुर शाह जफर की डेथ के बाद इसकी जो पेंशन और प्रॉपर्टी है वो सब आपकी जब्त हो जाएगी। पेंशन एंड प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, जब्त हो जाएगी, ठीक है। और इसको फर्दर फर्दर जो है आपका नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसफर नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से आपके जो नाना साहब थे, तो ये आपके पेशवा बाजीराव टू, ये पेशवा बाजीराव टू ने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी करी थी। ये अपने ही जो आपके मराठा कमांडर्स थे इनको आपस में लड़वाता रहता था। इसके जो फादर थे बाजीराव टू, है ना, तो वो क्या करते थे आपस में इनको ये एक मेंटेन नहीं कर पाते थे बैलेंस, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, बाजीराव टू ने ट्रीटी ऑफ बेसिन साइन कर ली थी अंग्रेजों से और अपनी टेरिटरीज एक तरीके से काफ़ी हद तक जो अपनी पावर थी सरेंडर कर दी थी 1803 में। उसके बाद 1817 में मराठा लड़ाई हुई, थर्ड एंग्लो मराठा जिसे बोलते हैं। उसके बाद आपका मराठों का स्टेटस बिल्कुल डाउन हो गया था और उनको पेंशन पे भेज दिया गया था। अंग्रेजों ने उनके बेटे नाना साहब को पेंशन देने से मना कर दिया था। बाजीराव टू का स्टेटस खुद ही खत्म हो गया था। उसके बाद नाना साहब को पेंशन देने से मना कर दिया था। इसी तरीके से सतारा में जो शिवाजी के वंशज थे अप्पा साहेब, उसके बाद उनको जो है आगे फर्दर उनकी फैमिली में उस स्टेटस को ग्रांट करने से मना कर दिया था ईस्ट इंडिया कंपनी ने। तो ये भी आपके पास जो ये लीडर्स हैं इनको नुकसान हो रहा है, उस चीज़ का गुस्सा आ रहा है। जो आपके पास डलहौजी की जो आपके पास डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स है कि अगर आपका नेचुरल हेयर नहीं होगा तो आपका शासन जो है छीन लिया जाएगा और अंग्रेजी राज्य में विलय कर लिया जाएगा, उसी के एक प्रताड़ित थी लक्ष्मीबाई, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई।
तो इनके साथ क्या हुआ था, इनके जो पति थे उनका नाम था गंगाधर राव। अब इनकी क्या हो गई थी, डेथ हो गई थी। जब गंगाधर राव की मृत्यु हो गई थी तो इनके कोई भी नेचुरल बेटा ना होने की वजह से इनके राज्य को विलय कर दिया गया था, झांसी को। किसको? झांसी को विलय कर दिया गया था ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में। और इनके जो आपका दत्तक पुत्र था, ठीक है, जो एडॉप्टेड सन था, उसको भी राइट्स ट्रांसफर नहीं कर रहे थे, बोला नहीं करेंगे, ठीक है, एडॉप्टेड सन को राइट्स नहीं दिए, तो इस वजह से ये परेशानी में है, ठीक है। तो आपके पास ये पॉलिटिकल रीजंस हैं आपके किसके, 1857 के REVOLT के, राजनीतिक कारण है। अब देखिए आपके पास जो एलियन पावर थी वो पॉलिटिकल चीज़ें खींच रही है, है ना, तो एलियनाइजेशन ऑफ पावर हो रहा है। तो इसी वजह से जो आपकी विदेशी शक्ति है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति है, उसके खिलाफ जो है आपके पास राजनीतिक रूप से विद्रोह पनप रहा है। अगला आपके पास आता है इकोनॉमिक रीजन, जिसे आप लोग आर्थिक कारण कहते हो। इकोनॉमिक रीजन बहुत सारे थे। जब अंग्रेज भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का जब शासन स्टार्ट हुआ 1765 के बाद से ही, तो इन्होंने हैवी रेवेन्यू आपका जो है टैक्सेस लगाए, लैंड रेवेन्यू, पॉलिसीज इनकी बहुत आपकी कैसी थी, हैरेसिंग थी, ठीक है। इंडियन ट्रेड क्या हो गया, ट्रेड खत्म कर दिया, हैंडीक्राफ्ट खत्म हो गया, जो भारत का हैंडीक्राफ्ट है। अंग्रेजी क्या करते थे, आपके आए और आपका जो है सारा ज़मीनों पे तो कब्जा है ही, मान लो जूट है, रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल पे कब्जा करके बैठ गए, silk raw material, raw material पे कब्जा करके बैठ गए, वो सारा एक्सपोर्ट कर दे रहे हैं या अपनी फैक्ट्रीज में ले जा ले रहे हैं। तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है, जो इंडियन हैंडीक्राफ्ट है उन पे सामान होगा नहीं, कुछ प्रोडक्शन होगा नहीं, ठीक है। और पॉलिसीज हैवी टैक्सेस हैं, सब कुछ आपका क्या है, अगेंस्ट है। तो ऑब्वियस सी बात है जो आपका इंडियन इंडस्ट्रीज थी वो बिल्कुल क्या हो गई, डिग्रेड हो गई। इंडियन ट्रेड खत्म हो गया, वन साइड इस पे ड्यूटी लग रही है। जब ये सामान भेजना चाह रहे हैं तो ये भेज ही नहीं पा रहे इंडियंस, उन पे हैवी टैक्सेस लग रहे हैं और इंपोर्ट आराम से हो रहा है, ब्रिटेन से सामान आया जा रहा है। तो आपके पास क्या हुआ, इसके अलावा आपके पास जो कौन सा रैयतवाड़ी सिस्टम, महालवाड़ी सिस्टम और जमींदारी सिस्टम, ठीक है। तो आपके पास कौन सा तीन टाइप के सिस्टम है। पहला जमींदारी, ठीक है, दूसरा कौन सा है रैयतवाड़ी, और तीसरा कौन सा है महालवाड़ी। ये तीन टाइप के ये सिस्टम लेके आए हैं अंग्रेज, है ना। अंग्रेज तीन टाइप के सिस्टम लेके आए हैं, ठीक है, और आपका महालवाड़ी।
ये है। अब ये क्या है सिस्टम, ध्यान से सुनना, ये आपके रेवेन्यू कलेक्शन के सिस्टम है। तो जमींदारी में क्या होता था, ये आपका किसने स्टार्ट किया था, 1793 में जो गवर्नर जनरल कॉर्नवालिस था उसने स्टार्ट किया था, कॉर्नवालिस। इसमें क्या होता था, जमींदार होता था और 89 is to eleven पे ये रेशो होता था, मतलब 89% टैक्स होगा और 11% जमींदार पे जाएगा, जिसपे वो आपका काम करवाएगा। किससे काम करवाएगा, प्रजा से काम करवाएगा। अब देखो आपके पास क्या हुआ, रैयतवाड़ी में क्या होता था, इंडिविजुअल जो फार्मर्स होते थे उनसे कलेक्शन किया जाता था टैक्स का, ठीक है। और ये थॉमस मुनरो ने स्टार्ट किया था, ये बंगाल में स्टार्ट हुआ था। ये कहाँ पे स्टार्ट हुआ था, थॉमस मुनरो ने स्टार्ट किया था मद्रास से, मद्रास का गवर्नर था क्योंकि ये। और कहाँ पे आपका मद्रास, इसके अलावा बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो बॉम्बे था इनका, और आपका असम, इन जगहों पे ये आपका रैयतवाड़ी का सिस्टम स्टार्ट हुआ। इसके अलावा आपके पास कौन सा, महालवाड़ी। तो इसमें क्या होता था, एक, एक, एक बड़ी एक एंटिटी है, तो कॉपरेटिव बेसिस पे कह सकते हो, आपके पास एक महल है, वहाँ वो लैंड रेवेन्यू की यूनिट होती थी जिसमें बहुत सारे आपके पीजेंट्स होंगे, उनको मिला के आपका एक महल बन जाएगा और वो रेवेन्यू सरकार को जमा करेंगे। तो ये किसने स्टार्ट किया था, आपके पास हॉल्ट मैकेंजी था एक बंदा, उसने ये आपके पास ट्राई किया, इन्वेंट किया 1822 के आसपास। और उसके बाद जो है आपके पास इसे विलियम बेंटिक नाम का एक आपका गवर्नर जनरल आया था, ठीक है, उसने ये इंप्लीमेंट करवाया विलियम बेंटिक ने मार्टिन बर्ड के साथ। इसी वजह से Martin Bird and Bentinck plan भी इसे बोलते हैं। तो महलवाड़ी, ठीक है। तो इस तरीके से आपके जो ये तीनों सिस्टम थे इनकी वजह से इनका तो बेनिफिट हो रहा है अंग्रेजों का, बट आपके पास क्या, आपका जो आपके किसान है, जो फार्मर्स हैं, जो पीजेंट्स हैं, उनका बहुत नुकसान हो रहा है। इसके अलावा आपके पास क्या, आपके जो टैक्सेस हैं वो आपके इंडस्ट्रीज को रुइन कर रहे हैं, आपके हैंडीक्राफ्ट को रुइन कर रहे हैं, और आपका जो फौजी होगा जो वो कहाँ से निकल के आएगा, वो गाँव से निकल के आएगा। अब वो फौजी गाँव से निकल के कहाँ जा रहा है, फौज में जा रहा है, तो उसके दिमाग में है तो वो घर से किसी भी क्लास से हो, चाहे वो आपका मर्चेंट क्लास से है, वो इंडस्ट्रियल क्लास से है, या आपका वो फार्मर क्लास से है, पीजेंट क्लास से है, तो उसका दिमाग खराब होगा नहीं होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, बीइंग अ ह्यूमन बीइंग उसका अंग्रेजों के खिलाफ सेंटिमेंट भड़के हुए हैं, क्योंकि घर में स्थिति देख रहा है बहुत बुरी है, खेत में उसके पिताजी या भाई किसानी करने जा रहा है, सारे तो फौजी है नहीं, तो क्या होगा, कंडीशन बहुत बुरी है घर में। अब देखो ध्यान से सुनना, एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन अगला हम करते हैं। तो पहला तो करप्ट एडमिनिस्ट्रेशन था, लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज थे, मशीनरी पूरी पैरालाइज हो गई थी अंग्रेजों की वजह से, नए सिस्टम में इंडियंस को आदत नहीं है उस नए एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम में। इसके अलावा आपके पास ट्रस्ट डेफिसिट है, एलियन पावर के लिए, और जो उन्होंने बार बार प्रूफ भी किया था, वो जो ट्रस्ट डेफिसिट बन गया था, जो आपका विश्वास की कमी थी, उसकी वजह से आपका जो अंग्रेज़ों के खिलाफ था उनका विद्रोह बनना जायज़ था। ठीक है, आपको पता है जो करप्शन है वो कितना प्रेवलेंट था, वही आज की डेट में आप लोगों को मिला है। ठीक है, तो आपका जो सरकारी मशीनरी है, जो ब्यूरोक्रेटिक मॉडल है, वो आ चुका है, उसकी अकाउंटेबिलिटी कुछ है नहीं, नए नए टाइप के टैक्सेस हैं, उसमें आपका क्या चल रही है, चोरी चल रही है, ओरिजिनल टैक्स से भी ऊपर पड़ रहा है। कैसे पड़ रहा है, उस पर वो क्या लगा रहे हैं, आपका अपनी मर्जी से जो अधिकारी बैठा हुआ है या आपका जो पटवारी बैठा हुआ है या आपका जो व्यक्ति वहाँ पे रेवेन्यू वसूलने के लिए बैठा हुआ है, वो उस पर अपना हिस्सा ले रहा है, है ना। मान लो टाइम से थोड़ा लेट हो गए पाँच सात दिन, तो उसमें वो अपना करप्शन लगा रहा है। तो ये आपके पास जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो स्ट्रक्चर है वो गड़बड़ है। इसके अलावा ऐसा बोलते हैं कि जंगल्स इतने बुरे हालत हो गए थे कि लोग बाहर नहीं निकल सकते थे कई जगहों पर, क्योंकि आपके पास जो पुराना सिस्टम था, मशीनरी थी, पुलिसिंग की मशीनरी है, लॉ एंड ऑर्डर की मशीनरी है, वो पूरी डिस्टॉर्ट हो चुकी है। ठीक है, वो अभी सुधार में नहीं आई है, वो काफ़ी बाद में जाके आपके पास जो है वो थोड़ी थोड़ी करके सुधरी है। अब आगे बढ़ेंगे रिलीजियस रीजंस पे, आपके धार्मिक कारण आपके जो थे, तो रिलीजियस रीजन ऑब्वियस ही बात है कि आपका मिलिट्री डिसिप्लिन में क्या कर रहे हैं, आपके बहुत सारे रिलीजियस आपके जो सेंटिमेंट है उनको आपको हर्ट करना पड़ रहा है। ठीक है, नए लॉज आ रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा क्रिश्चियन मिशनरीज जो हैं आपके पास नए लॉज कौन से हैं पहले समझ लीजिएगा, जैसे आपका सती एबॉलिशन। अब अवध का जो बंदा है या बंगाल का कोई बंदा है, सती प्रथा का उसके लिए दिमाग में एक सेंटिमेंटल लव है, उस जमाने के व्यक्ति के दिमाग से सोचिएगा, उस जमाने में कोई व्यक्ति ऑर्थोडॉक्स होता होगा, अब वो व्यक्ति फौज में जा रहा है और वहाँ पे देख रहा है कि सती प्रथा इन्होंने उन्मूलन किया, या विडो रीमैरिज, इवन अभी तक आपके ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक कई जगहों पे विडो रीमैरिज जो है वो नॉर्मल नहीं माना जाएगा। उस जमाने के व्यक्ति के सोचिए, और वो देख रहे हैं कि अंग्रेजों ने जो है इसे बैन किया है, मतलब अलाउ किया है, सती को बैन किया है विलियम बेंटिक ने 1829 में, तो उसके दिमाग में किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं। विमेन एजुकेशन को ये लोग सपोर्ट कर रहे हैं, तो आपके पास इनका क्या हो रहा है, दिमाग खराब हो रहा है। जो न्यू एजुकेशन है, है ना। इसके अलावा क्रिश्चियन मिशनरीज प्रिवेलेंट हैं, वो फौज में भी जा रही हैं, अपने सरमन सुना रहे हैं, जीसस के सरमन सुना रहे हैं। तो वो कहने लगे कि जो आपका नया वॉइस रॉय आया है, क्योंकि 1857 की जो म्यूटिनी हुई है लॉर्ड कैनिंग के समय में हुई है, लॉर्ड कैनिंग, तो बोला जो लॉर्ड कैनिंग है उसे भेजा ही इस वजह से गया है ताकि भारत में वो क्या कर सके, मिशनरीज का प्रचार प्रसार कर सके।
इसके अलावा जो आपके पास ब्राउन बेस राइफल है उसको हटाकर जो रॉयल एनफील्ड लाई, वो जो लेदर मैंने आपको फैट वाला बताया था। इसके अलावा जो मॉस्क थे और जो टेम्पल्स थे उन पे टैक्स लगा दिए गए थे। तो आपके जो रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, ये क्रिश्चियंस हैं, तो उन्होंने बोला विधर्मी जो है हमारे रिलीजियस चीज़ों पे टैक्स लगा रहे हैं, तो इनका भी वहाँ पे भी दिमाग खराब है। इसके अलावा आपके जो सोल्जर्स हैं उनको एब्यूज, गाली दी जाती थी in the name of leaders. उनके जो रिलीजियस लीडर्स हैं, जो आपके जिनको भगवान मानते हैं या आपके पास प्रतिनिधि मानते हैं भगवान का, उनके नाम पे गालियाँ दी जाती थी। तो ये भी इनको लगता था यार कितना गलत है। अब बिगिनिंग क्या हुई, मैंने आपको बताया था मंगल पांडे चौंतीस एनआई के थे, नेटिव इन्फेंट्री के। उन्होंने बैरकपुर बंगाल में अपना 1857 29 मार्च को अपने एडजुटेंट पे फायर कर दिया था। 10 मई अठारह सत्तावन को मेरठ कैंट से सोल्जर्स निकले और वो दिल्ली की तरफ निकल पड़े अपने अधिकारियों में फायर करने के बाद। 11 मई को वो दिल्ली पहुंचे और बहादुर शाह जफर को अपना लीडर बना दिया। जनरल बख्त खां को जो है रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि वो क्या करें, इस मूवमेंट को लीड करें। कानपुर में नाना साहब नेचुरल चॉइस बन गए, जो आपके पेशवा के बेटे हैं। झांसी में लक्ष्मीबाई बन गई। लखनऊ में बेगम हजरत महल, जो वाजिद अली शाह की धर्मपत्नी है, और आपके बेगम हजरत महल को क्या कर दिया गया था, सॉरी वाजिद अली शाह को क्या कर दिया गया था, मिसरूल के चलते अपदस्थ एक्साइल कर दिया गया था। तो बेगम हजरत महल और उनके बेटे बिजरिस कादर, ये जो है आपका लखनऊ में मूवमेंट लीड कर रहे हैं। बिहार में ठाकुर कुंवर सिंह आ गए, ठीक है, मौलवी अहमदुल्लाह आ गए, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास ध्यान सुनिएगा, इनको डंका साहब भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि डंका लेके आपके लोगों को लेके तब आगे चलते थे अनाउंस करते हुए, ये डंका शाह भी बोलते हैं, और फैजाबाद, ठीक है। इसके अलावा तात्या टोपे, इन्होंने पहले झांसी और कानपुर में नाना साहेब और लक्ष्मीबाई को सपोर्ट किया, असिस्ट किया। इनका कोई पर्सनल स्वार्थ नहीं है, ये आपके, आपके एलियन पावर को हटाने के लिए लड़ रहे हैं, क्योंकि ना इनकी सत्ता जा रही है ना इनको कोई मतलब है, बाकी सबका सत्ता का कोई ना कहीं रिलेशन है, ठीक है। इसके अलावा बड़ौत में एक शाहमल थे, उन्होंने क्या करा, सिपाहियों को आपका लॉजिस्टिक प्रोवाइड कराया ताकि वो लोग प्रॉपरली लड़ सकें, ठीक है। अब ध्यान सुनिएगा, इन्होंने क्या करा, जगहों पे आपके जो म्यूटिनियर्स थे उन्होंने लखनऊ में, कानपुर में, सब जगहों पे, दिल्ली में अंग्रेजों को क्या करा, कैद कर लिया और उनकी हत्याएं करनी शुरू कर दी और वहाँ पर अपना कब्जा कर लिया। किसने? आपके म्यूटिनियर्स, यानी कि आपके जो सोल्जर्स हैं, आपके जो सिपाही हैं। तो उसमें क्या हुआ, आपके पास फिर इंग्लिश का रिएक्शन हुआ, उन्होंने अपनी पावर दोबारा से रिगेन करी, कॉन्सुलेट किया और अपना रीइंफोर्समेंट भेजनी शुरू कर दी। रीइंफोर्समेंट भेजने के लिए जैसे गोरखा जो है उनके पास 1815 से थे, तो गोरखास को यूज़ किया गया टू क्रश द REVOLT.
to crush the revolt, Gurkhas को यूज किया गया, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, 20 सितंबर अठारह सत्तावन को जॉन निकलसन था, उसने जो है दिल्ली सीज कर लिया। इनके पास पावर की कमी तो है नहीं, इनके पास not only India, outside the India से भी अपने जो है फौज मंगा सकते हैं। भारत में भी इन्होंने गुरखा सोल्जर्स मंगा चुके थे, जिनके लिए पैट्रियोटिक फीलिंग भारत के लिए ऑब्वियस ही बात है नहीं होगी उस जमाने में। इसके अलावा कर्नल कैम्बल जो था उसने लखनऊ और कानपुर को सीज कर दिया, ठीक है, और कैप्चर कर लिया, ठीक है। इसके अलावा कर्नल नील था, उसने बनारस में मैसेकर कर दिया विद्रोही के खिलाफ और लोगों के खिलाफ। इसके अलावा अब नाना साहब जो कानपुर में थे उन्हें नेपाल भागना पड़ा, बेगम हजरत महल को भी नेपाल भागना पड़ा, ठीक है। रानी लक्ष्मीबाई जो है वो she was killed in action, she was martyred, और उस समय जनरल ह्यू रोज जो है उन्हें पीछे से चेज कर रहे थे। तात्या टोपे जो है इनको भी 1859 में काफ़ी देर बाद ये तब तक गोरिल्ला वॉरफेयर करते रहे अकेले, जब सारे चले गए थे और लगभग लगभग, अ, ज़्यादातर लोगों की जो है, अ, युद्ध में लड़ते हुए वीरगति प्राप्त हो गई थी। उसके बाद भी ये का-, एक से डेढ़ साल तक लड़ते रहे और इनके साथ एक धोखा हुआ, तो इनको जो है कोई ट्रेटर था, ठीक है, और कोई मानसिंह नाम के ट्रेटर थे, तो उसने गद्दारी करी और इनका पता बता दिया। इसके बाद जो है तात्या टोपे की भी हत्या कर दी गई। तात्या टोपे के बारे में ऐसा बोलते हैं कि तात्या टोपे इतने बहादुर थे कि अंग्रेजों ने उनका क्या करा, उनके बालों के को सिंबल के रूप में लगा ली, रख लिया अपने पास उनको फांसी देने के बाद, कि ऐसा भी कोई व्यक्ति था। अब देखो ध्यान से सुनिएगा, ये आपको देखोगे तो ये लखनऊ की कंडीशन है, ये सारे स्कल्स हैं, ये सारे स्कल्स हैं, ये लोगों के सिर हैं, देख लो। और आपका जो है ये फेल हो गया मूवमेंट 1857 का REVOLT। तो इसी तरीके से अब इसके कॉजेज ऑफ फेलियर्स हैं, एक साथ इकट्ठे नहीं हो पाए थे टाइम पे, प्रॉपरली टाइमिंग नहीं थी, सबके जो स्वार्थ कहीं ना कहीं निहित थे इसमें, अंग्रेजों के पास सुपीरियर पावर थी, अंग्रेजों के पास वॉर टैक्टिक यूरोपियन थी, हमारे पास कोई इस तरह की चीज़ें नहीं थी, हमारे लीडर्स उस चीज़ को संभालना नहीं जानते थे। उनके यहाँ ब्यूरोक्रेटिक मॉडल था, ईंट की तरह दीवार की एक ईंट निकाली दूसरा लगा दी, पर हमारे यहाँ जो लीडर थे वो अपने आप में एब्सोल्यूट सिंबल थे। लीडर गया तो पूरी इसके नीचे की फौज क्या हो जाती थी, उसका मोराल डाउन हो जाता था, लड़ने की इच्छा बिल्कुल खत्म हो जाएगी। ऑब्वियस ही बात है, वो एक लीडर के नाम पे लड़ रहे हैं, पर वो क्या कर रहे हैं, आपके ब्रिक की तरह है, कोई गया तो कोई बात नहीं नया आ जाएगा, ऑफिसर गया कोई बात नहीं नया आ जाएगा, bureaucratic kind of model, hierarchical model. तो इस तरीके से आपके पास अठारह सत्तावन का विद्रोह क्या हो गया, आपका खराब हो गया, या कह सकते हैं आपका फेल हो गया। तो इसके पर इस विद्रोह की वजह से अंग्रेजों को समझ में आ गया कि भारत में रूल आप इस तरीके से नहीं कर सकते। और 1858 में आपके क्वीन विक्टोरिया का प्रोक्लेमेशन हुआ। क्वीन विक्टोरिया जो आपकी उस समय महारानी होंगी, क्वीन विक्टोरिया का प्रोक्लेमेशन हुआ, ठीक है। उनका आपके पास आप कह सकते हो उन्हें क्या बोला गया, ईस्ट इंडिया कंपनी से रूल जो है ट्रांसफर हो गया टू ब्रिटिश क्राउन, और इसके बाद इन्होंने बोला कि हम जो है फर्दर कोई टेरिटरी ऑक्यूपाई नहीं करेंगे, जितना कर लिया कर लिया। तो इस तरीके से आपके पास चीज़ें हुई हैं। MODERN INDIA को हम इसी तरीके से आगे बढ़ाएंगे। कल से रेगुलर आप लोग आना और Telegram ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप वीडियो में यहाँ तक पहुँचे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद। That's all for today, thank you.